दोस्तों, आपको अगर कभी ज़रूरत पड़े कि आपको एक ही व्हाट्सएप को दो फ़ोन में लॉगिन करना है तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा ये जो व्हाट्सएप है ये दो फ़ोन में लॉगिन है। तो मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे एक ही व्हाट्सएप को दो फ़ोन में लॉगिन कर सकते हैं। तो मेरा नाम है इमरान, आप देख रहे हैं inyle tech। तो आइए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आपको अगर एक ही व्हाट्सएप को दो फ़ोन में चलाना है तो सबसे पहले आपको ये जो फ़ोन है, जिस फ़ोन में आप लॉगिन करना चाहते हैं इस व्हाट्सएप को, तो इस फ़ोन में आपको एक फ्रेश न्यू व्हाट्सएप डाउनलोड कर लेना है। बस उसको लॉगिन नहीं करना है, उसमें नंबर देके एक्टिवेट नहीं करना है व्हाट्सएप को। आपको बस इसको ओपन करना है और ओपन करने के बाद आपको लैंग्वेज चूज़ करके नेक्स्ट करना है और नेक्स्ट करने के बाद आपको यहाँ पे जो टर्म्स एंड कंडीशन आता है इसको आपको एग्री एंड कंटिन्यू करना है। और उसके बाद आपको यहाँ पे थ्री डॉट जो देखने को मिलता है इसके ऊपर आपको टैप करना है और टैप करने के बाद लिंक टू एग्जिस्टिंग अकाउंट इसके ऊपर आपको टैप करना है और टैप करने के बाद आपको एक क्यूआर कोड शो होगा। तो इस क्यूआर कोड को आपको ये जो पुराना फ़ोन है जिसमें आपका व्हाट्सएप है उसका व्हाट्सएप में जाके इसको स्कैन करना है। तो आप कैसे करेंगे वो, तो उसके लिए आपको जिस फ़ोन से आप इस फ़ोन में लॉगिन करना चाहते हैं उस फ़ोन का व्हाट्सएप को ओपन करके उसके थ्री डॉट के ऊपर टैप कीजिए और टैप करने के बाद यहाँ पे लिंक्ड डिवाइस इसके ऊपर टैप करना है और टैप करने के बाद आपको लिंक ए डिवाइस इसके ऊपर टैप करना है और उसके बाद यूज़ मोबाइल डेटा करना है, फिंगरप्रिंट देना है और उसके बाद आपको ये जो क्यूआर कोड है इस क्यूआर कोड को आपको स्कैन करना है। तो स्कैन करने के बाद आप देखेंगे कि ये जो व्हाट्सएप है इसका व्हाट्सएप इसमें लॉगिन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप एंड्रॉयड टेन देख सकते हैं, लॉगिन हो चुका है। और उसके बाद आपका चैट लोड हो जाएगा। इनिशियलाइजिंग करके आपको थोड़ा सा टाइम देना है और टाइम देने के बाद आपका जो ये व्हाट्सएप है ये इस फ़ोन में आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि एग्जैक्ट सेम व्हाट्सएप मेरा दो फ़ोन में लॉग्ड इन है और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा पुराना जो भी चैट्स है आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो इस तरह से आप किसी भी व्हाट्सएप को दो फ़ोन में एक साथ लॉगिन कर सकते हैं। तो आपको अगर ये दूसरा फ़ोन को लॉग आउट करना है तो वो आप कैसे करेंगे आप देख लीजिए। तो आपको यहाँ पे थ्री डॉट के ऊपर टैप करके यहाँ पे लिंक डिवाइस के अंदर आपको ये जो एंड्रॉयड टेन लिखा हुआ है यहाँ से आप लॉग आउट कर सकते हैं। तो यहाँ से आप अगर लॉग आउट कर देंगे तो डायरेक्टली यहाँ से भी लॉग आउट हो जाएगा। और इस फ़ोन से आपका अगर लॉग आउट करना है तो आपको यहाँ पे थ्री डॉट के ऊपर टैप करना है और सेटिंग के अंदर जाना है और अकाउंट के अंदर जाना है। आपको यहाँ पे लॉग आउट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो इसके ऊपर आप टैप कीजिए और लॉग आउट कर दीजिए, तो ये लॉग आउट हो जाएगा। तो इस तरह से आप दो फ़ोन में एक ही व्हाट्सएप को साइमल्टेनियसली चला सकते हैं। तो आपको अगर कभी ज़रूरत पड़े कि आपको एक व्हाट्सएप को दो फ़ोन में चलाना है, दो फ़ोन में आपको इंस्टॉल करके रखना है और दो फ़ोन से आपको चैट करना है किसी के साथ, या फिर मल्टीपल डिवाइस में आपका जो व्हाट्सएप का डेटा है उसको सेव करना है, या फिर आपको फ़ोटो वीडियो कुछ भी सेव करना है तो आप ऐसे कर सकते हैं। तो इस तरह से आप एक व्हाट्सएप को दो फ़ोन में ईजिली चला सकते हैं और लॉग आउट भी कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा आप जरूर कमेंट करके बताइए और आपके मन में सवाल और सुझाव क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तो तब तक के लिए बाय बाय।